राम राम किसान भाइयों, आपका एक बार फिर से स्वागत है HSP KISAN के यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सरसों की फसल में दूसरी सिंचाई किस टाइम करें करें या नहीं करें, और करें तो और आप कौन से उर्वरकों का उपयोग करें। यदि आपने उर्वरकों का उपयोग कर लिया है तो आप उर्वरकों का उपयोग नहीं करें। वही जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं। तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर भी अवश्य करें, जिससे आपको किसान व बागवानी संबंधित नए नए वीडियो की अपडेट मिलती रहे हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। ये सरसों की फसल है और इस फसल की बिजाई हमने लगभग पैंसठ से सत्तर दिन पहले कर दी थी और इसमें हमने सिंचाई भी कर दी थी। जिन किसान भाइयों ने पहली सिंचाई में यूरिया और एसएसपी का प्रयोग कर लिया है तो वे अन्य किसी उर्वरक का प्रयोग अब नहीं करें। और जिन किसान भाइयों ने एसएसपी या सल्फर की मात्रा भी होती है सिंगल सुपर फास्फेट में, तो जिन किसान भाइयों ने सल्फर का उपयोग पहली सिंचाई में नहीं किया था वे अब दूसरी सिंचाई करते वक्त आप सल्फर का उपयोग कर सकते हैं। यदि आप बिजाई के माध्यम से सल्फर का उपयोग नहीं कर पा रहे हैं तो आप लिक्विड के माध्यम से यानी स्प्रे के माध्यम से भी आपकी सरसों की फसल में आप सल्फर का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये इसकी मात्रा होगी लिक्विड के की प्रति बीघे के हिसाब से आपको ढाई सौ, दो सौ से ढाई सौ एम एल सल्फर की मात्रा लेनी है और उसके बाद आप उसकी स्प्रे करा दीजिए या कर दीजिए अपनी सरसों की फसल में दूसरी सिंचाई करते समय। ये आपको विशेष ध्यान रखना होगा किसान भाइयों। और महत्वपूर्ण बात है जो हम वीडियो के अंत में बताएंगे कि इस आप सल्फर लिक्विड सल्फर के साथ कौन सा स्प्रे मिक्स करके नहीं करें और अन्य यूरो वह है जो फर्टिलाइज़र, तो वह वीडियो के अंत में बताएंगे। तो ये देखिए सरसों की फसल है और आप इसमें अब जिन किसान भाइयों को अच्छी फूल आ रहे हैं और फलियां चालू हो गई हैं निकलना और इस टाइम कड़ाके की ठंड पड़ रही है, पाला पड़ रहा है, तो आप पाले से बचाव के लिए भी अपनी सरसों की फसल में दूसरी सिंचाई हल्की सिंचाई कर दें, जिससे आप बहुत अच्छी स्थिति में अपनी सरसों की फसल को पाले से बचा सकते हैं। या जिन किसान भाइयों के पास सिंचाई की उचित व्यवस्था नहीं है वे अपने खेत की मेड़ पर और आँच सिलका दें, धुआँ कर दें, जिससे आप पाले से बचाव कर सकते हैं। तो आप हमारे इस YouTube चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर भी अवश्य करें, जिससे हमारा मनोबल बढ़ता है और हम आपको किसान व बागवानी संबंधित नए नए वीडियो की अपडेट लेकर आते रहते हैं। तो ये देखिए, ये सरसों की फसल बहुत ही सुहावना इस टाइम मौसम हो जाता है ग्रामीण एरियो में, उसी का दृश्य आप वीडियो के माध्यम से यहाँ देख पा रहे हैं। तो हमने यहाँ पर बात की थी सल्फर के साथ, लिक्विड सल्फर के साथ आप कौन सा और जो लिक्विड है वह मिक्स करके उसका स्प्रे न करें तो आप किसी भी फर्टिलाइज़र्स का उपयोग कर सकते हैं सल्फर के साथ, सिर्फ आप एनपीके को छोड़कर। एनपीके को आप सल्फर के साथ मिक्स करके उसका स्प्रे नहीं करें, बाकी आप सल्फर के साथ और कोई भी लिक्विड ले सकते हैं। तो आपको ज़्यादा लिक्विड लेने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ आप सल्फर का स्प्रे करा दें दूसरी सिंचाई के बाद या दूसरी सिंचाई से पहले, जिससे आपको अधिक उत्पादन मिलेगा और आपकी जो क्वालिटी है वह अच्छी होगी और दाने की चमकदार दाना सरसों का उत्पादन होगा। और किसान व बागवानी संबंधित वीडियो लगातार आपको मिलती ही रहती है हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। दोस्तों, कैसी लगी ये जानकारी हमें कमेंट करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर भी अवश्य करें। जय जवान जय किसान।